अभी हाल ही में आप लोगों ने देखा होगा कि हमारी अर्थव्यवस्था यानी कि भारत की अर्थव्यवस्था पांचवें नंबर पर पहुंच चुकी है। पहले छठवें नंबर पर थी। हम लोगों ने ब्रिटेन को, यूनाइटेड किंगडम को पीछे छोड़ दिया है। और पहले स्थान पर आप देखते हैं कि आपका अमेरिका है, फिर उसके बाद चाइना, फिर जापान और उसके बाद जर्मनी, और जर्मनी के बाद भारत का नंबर आ गया है। और आप देखिए इसके जो पक्षकार, सरकार के पक्षकार हैं, सरकार के जो आप देखिए पक्ष लेते हैं, वो सरकार की तारीफ कर रहे हैं और सरकार की एक तरह से आप देखिए कह रहे हैं कि सरकार की वजह से, मोदी सरकार की वजह से हम लोग पांचवें नंबर पर पहुंच चुके हैं और हम लोगों ने ब्रिटेन को पीछे छोड़ दिया है। और दूसरी तरफ आप देखिए कि जो आलोचक हैं, जो सरकार की आलोचना करते हैं, वो ये कहकर आलोचना कर रहे हैं कि हमें ब्रिटेन, यूनाइटेड किंगडम की प्रति व्यक्ति आय देखना चाहिए, हमें वहाँ की जनसंख्या देखना चाहिए, उसके बाद हमें भारत की अर्थव्यवस्था के बारे में बात करनी चाहिए। और कई इंडेक्स की बात कर रहे हैं कि उसमें आप देखिए यूकेन क्या आपका ब्रिटेन टॉप पर रहता है और हम लोग नीचे से टॉप कर रहे होते हैं। और अगर जनसंख्या की हम लोग बात करें तो ब्रिटेन की आपको देखने को मिलेगी सात करोड़ के लगभग है, और वहीं इंडिया की देखें तो 140 करोड़ के लगभग पहुंच चुकी है। तो आप समझ सकते हैं कि एक जनसंख्या का गैप बड़ा है। तो आज हम इसके बारे में एक सामान्य चर्चा करेंगे और आखिर देखेंगे कि आखिर हुआ क्या है। सरकार, आप देखिए सरकार के जो मंत्री हैं वो भी आप देखिए प्रचार प्रसार में लगे हुए हैं। देखिए ये हमारी प्यारी पृथ्वी है और इसमें आप देखेंगे तो ये हमारा प्यारा भारत आपको एशिया में देखने को मिल जाएगा। कहाँ? एशिया में ये हमारा प्यारा भारत है। और आप यहाँ से अगर यूरोप जाएं तो आप लोगों को यहाँ यूनाइटेड किंगडम देखने को मिल जाएगा। लंदन इसकी राजधानी है। और यहाँ देखिए आप लोग मैनचेस्टर हो, बर्मिंघम हो, यहीं आप लोगों को शहर देखने को मिलेंगे। अगर वहीं अमेरिका की हम लोग बात करें तो आप देखिए अमेरिका ये हो रही है, संयुक्त राज्य अमेरिका की बारी बात हो रही है, पहले नंबर पर है। और चाइना हमारा पड़ोसी है, चाइना दूसरे नंबर पर है, जापान तीसरे नंबर पर है। देखिए जापान ये है, तीसरे नंबर पर है। और जर्मनी आप लोगों को देखने को मिलेगा आपका, ये जर्मनी है चौथे नंबर पर। उसके बाद आप देखिएगा हमारा नंबर आता है भारत पांचवें, और उसके बाद आप देखिए छठवें नंबर पर यूनाइटेड किंगडम आता है। तो अनिश्चितताओं से युक्त विश्व में वास्तविक सकल घरेलू उत्पाद यानी कि जीडीपी में छह से साढ़े छह परसेंट की वृद्धि करते के साथ ही भारत दो हज़ार उनतीस तक तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनने के लिए तैयार है। अब हम लोग ये भी कह रहे हैं कि तीसरे नंबर पर हम लोग पहुंच जाएंगे, यानी कि हम लोग जापान और जर्मनी को भी पीछे छोड़ देंगे।
इसके कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट हैं, इन्हें जान लीजिए पहले। आप देखेंगे नई, नया मील का पत्थर, दुनिया की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्थाओं में एक को पीछे छोड़ना, विशेष रूप से दो शताब्दियों तक भारतीय उपमहाद्वीप पर शासन करने वाली अर्थव्यवस्था वास्तव में मील का पत्थर है। और अर्थव्यवस्था का आकार देखें तो मार्च 2022 की तिमाही में सांकेतिक नॉमिनल कैश टर्म में भारतीय अर्थव्यवस्था का आकार आठ सौ चौवन दशमलव सात बिलियन अमेरिकी डॉलर था, जबकि यूनाइटेड किंगडम की 816 बिलियन अमेरिकी डॉलर थी। ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए। और आपको एक और बात बता देता हूँ, 2020 और आप देखिए 21 तो कोरोना महामारी के कारण बर्बाद हो गई अर्थव्यवस्थाएं, दुनिया भर की अर्थव्यवस्थाओं पर प्रभाव पड़ा। यूनाइट, यूनाइटेड किंगडम के साथ तुलना करें तो जनसंख्या का आकार 2022 तक भारत की जनसंख्या एक दशमलव इकतालीस बिलियन है, जबकि यूनाइटेड किंगडम की जनसंख्या अड़सठ दशमलव पाँच मिलियन है। तो आप समझ सकते हैं कि कितना अंतर है, भारी अंतर है। प्रति व्यक्ति सकल घरेलू उत्पाद की बात करें तो प्रति व्यक्ति सकल घरेलू उत्पाद आय स्तरों की अधिक यथार्थवादी तुलना प्रदान करता है, क्योंकि यह किसी देश के सकल घरेलू उत्पाद को उस देश की जनसंख्या से विभाजित करता है। भारत में प्रति व्यक्ति आय बहुत कम बनी हुई है। 2021 में प्रति व्यक्ति आय के मामले में भारत 190 देशों में से 122वें स्थान पर है। इसे आप लोग इस तरह से समझिए। मान लीजिए कि आपकी क्लास में 190 बच्चे बैठ रहे हैं और आपका नंबर एक सौ बाईसवां आता है, तो आप क्या कहेंगे कि आपकी स्थिति ठीक है या बुरी है? तो आप कहेंगे कि आपकी स्थिति बुरी है, हमारी देश की प्रति व्यक्ति आय बहुत कम है, देखने को आपको मिलेगी। ये आप देख लीजिए, यूनाइटेड किंगडम कहाँ देखने को मिल रहा है और इंडिया कहाँ देखने को मिल रहा है आपको। तो आप देखिए कम प्रति व्यक्ति आय अक्सर गरीबी के उच्च स्तर की ओर संकेत करता है। और 19वीं सदी की शुरुआत में ब्रिटेन में चरम गरीबी की हिस्सेदारी भारत की तुलना में काफी अधिक थी। और हालांकि भारत ने गरीबी पर अंकुश लगाने में काफी प्रगति की है, फिर भी सापेक्ष स्थिति उलट है। और आप देखिए कम जनसंख्या रहेगी तो वो आसानी से उस पर कंट्रोल भी कर लेंगे। स्वास्थ्य क्षेत्र की बात कर लीजिए तो आप देखेंगे कि सार्वभौमिक स्वास्थ्य कवरेज सूचकांक को प्रजनन मातृ और नवजात शिशु और बाल स्वास्थ्य संक्रामक रोगों, गैर संचारी रोगों और तथा सेवा क्षमता और पहुंच सहित आवश्यक सेवाओं के औसत कवरेज के आधार पर जीरो सबसे खराब और सौ सबसे सर्वश्रेष्ठ के पैमाने पर माना जाता है। अगर किसी का अंक जीरो आ रहा है तो सबसे बुरी स्थिति, और सौ अगर आ रहा है सौ की तरफ या अगर निन्यानवे अंठानवे तो उसकी स्थिति अच्छी मानी जाती है।
जबकि तेज आर्थिक विकास और 2005 से स्वास्थ्य योजनाओं पर सरकार की नीति ने भारत के लिए एक अलग सुधार किया है और इसके बावजूद अभी भी एक लंबा रास्ता तय करना देखने को मिलेगा। यूनाइटेड किंगडम, यहाँ भी आप देखिए हेल्थ के मामले में ऊपर टॉप पर देखने को मिल रहा है और इंडिया हम लोग यहाँ देखने को मिल रहे हैं, तो आप समझ सकते हैं। यही मानव विकास सूचकांक की बात कर लेते हैं। उच्च सकल घरेलू उत्पाद और तेज आर्थिक विकास का अंतिम लक्ष्य बेहतर मानव विकास मानकों का होना है और एच डी आई 2019 के अनुसार यूके का स्कोर जीरो दशमलव नौ सौ बानवे है और भारत का स्कोर जीरो दशमलव छह सौ पैंतालीस है, जो तुलनात्मक रूप से यूके से काफी पीछे है। अपने धर्मनिरपेक्ष सुधार के बावजूद भारत को अभी भी ब्रिटेन की वर्ष 1980 की स्थिति को प्राप्त करने में एक दशक लग सकता है। तो आप सोच सकते हैं कि ब्रिटेन से हम लोग कितने पीछे हैं, यूके से हम लोग कितने पीछे हैं। वर्तमान परिदृश्य की देखें तो नाटकीय बदलाव पिछले 25 वर्षों में भारत की तीव्र आर्थिक वृद्धि के साथ साथ पिछले 12 महीने में पाउंड के मूल्य में गिरावट देखी गई है और वैश्विक भू राजनीतिक राजनीति में सही नीतिगत परिप्रेक्ष्य और पुनर्संरेखण से भी भारत के अनुमानों में ऊर्ध्वमुखी संशोधन हो सकता है। तो ये भी याद रखिएगा। और आप लोग हकीकत में समझ चुके हैं कि हकीकत कुछ और ही है। नंबर केवल बढ़ जाना, छठवें से पांचवें नंबर पर पहुंच जाना, ये काफी नहीं होता है। अगर हम लोग चाइना को पीछे छोड़ देते तब आप कह सकते थे कि हम लोगों ने हमारी जनसंख्या भी बराबर है चाइना से लगभग, और आप देखिए हम लोगों ने चाइना को पीछे छोड़ दिया, लेकिन चाइना बहुत आगे है, हम लोग बहुत पीछे हैं। निर्यात में भारतीय अर्थव्यवस्था से संबंधित मुद्दे देख लीजिए। ये आप देखें, निर्यात में कमी और आयात में वृद्धि, विनिर्माण क्षेत्र की 8% की अल्प वृद्धि चिंता का विषय है हमारे लिए। साथ ही आयात की तुलना में निर्यात से अधिक होगा होना चिंता का विषय है। और आयात का मतलब होता है हम लोग कुछ खरीद रहे हैं, निर्यात का मतलब हो रहा है कुछ बेच रहे हैं। अप्रत्याशित मौसम, अप्रत्याशित मानसून कृषि विकास और ग्रामीण मांग पर दबाव डाल सकता है। और आप देखते हैं कि हमारे किसानों पर खासकर बहुत प्रभाव पड़ता है और उन पर जब प्रभाव पड़ता है तो हमारे देश में खाद्यान्न की संकट भी देखने को मिलता है। महंगाई में वृद्धि, लगातार सात महीने में मुद्रा मुद, महीनों से मुद्रास्फीति में लगभग छह परसेंट की लगातार वृद्धि हो रही है और भारतीय अर्थव्यवस्था को उच्च ऊर्जा कमोडिटी की कीमतों के से प्रतिकूल परिस्थितियों का सामना करना पड़ सकता है, बढ़ रहा है, जिसका उपभोक्ता मांग और कंपनियों की निवेश योजनाओं पर प्रभाव पड़ने की संभावना है। और महंगाई तो आप लोग अनुभव भी कर रहे होंगे। देखिए, यह एक शब्द उपयोग हुआ है, मुद्रास्फीति। तो मुद्रास्फीति या महंगाई के कह देते हैं। किसी अर्थव्यवस्था में समय के साथ विभिन्न माल और सेवाओं की कीमतों में होने वाली एक सामान्य बढ़ोतरी को कहा जाता है। जब सामान्यतः आप देखेंगे कि मूल्य बढ़ता है और तब मुद्रा की हर इकाई की क्रय शक्ति कम हो जाती है और अर्थात पैसे की मात्रा से पहले जितना माल या सेवाओं की मात्रा आती थी उससे उसमें कमी हो जाती है। एक उदाहरण आप लोगों को दे देता हूं, सबसे अच्छा उदाहरण, सरसों का तेल ले लीजिए, सरसों का तेल ले लीजिए। आप देखते थे कि सौ डेढ़ सौ रुपये लीटर मिल जाता था और आज आप जाएंगे तो आपको उस सौ मतलब एक लीटर तेल के लिए आपको कितना खर्च करना पड़ा है, दो सौ रुपये का खर्च करना पड़ रहा है। यानी कि मात्रा तो उतनी ही है, एक लीटर ही आ रहा है, लेकिन आपको पचास रुपये ज़्यादा देना पड़ रहा है, सौ रुपये ज़्यादा देना पड़ रहा है। तो आपकी जो पैसे की क्षमता है ना, उसमें गिरावट, उसकी क्रय क्षमता में गिरावट देखने को मिल रही हो। तो उसी की बात हो रही है। यहाँ एक शब्द की और उल्लेख हुआ है, जीडीपी, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, यानी कि सकल घरेलू उत्पाद। किसी एक साल में देश में पैदा होने वाले सभी सामानों और सेवाओं की कुल वैल्यू को आप लोग जीडीपी के नाम से जानते हैं। तो ये इकोनॉमिक्स के अर्थव्यवस्था के शब्द हैं और जब आप लोग NCERT पढ़ेंगे तो बड़े आसानी से आप लोग इन शब्दों को भी पढ़ पाएंगे। तो मुझे लगता है कि आपके सामने क्लियर सब कुछ हो ही गया है और आप समझ गए होंगे कि क्या किस तरह से अर्थव्यवस्था बढ़ी है और किस तरह से बढ़ा चढ़ाकर बताया जा रहा है, और आलोचना जो कर रहे हैं उनका भी आप लोग समझ गए होंगे कि वो किन पॉइंटों को, किन बातों को ध्यान में रखते हुए सरकार की आलोचना कर रहे हैं। और कई लोग आप देख रहे होंगे, कई अर्थशास्त्री ये भी कह रहे हैं कि हमारा पड़ोसी है, उदाहरण भी दे रहे हैं, हमारा पड़ोसी है और मान लीजिए कि उसकी वो उसकी बर्बादी हो गई तो उसकी तो आय आप देखिए कम हो गई ना, और आपकी ज्यों की त्यों रही, या आप देखिए आपकी कम बर्बादी हुई तो आप तो उससे आगे हैं, लेकिन उसके बर्बाद होने के कारण वो पीछे चला गया। आपकी स्थिति में कोई गिराव, मतलब आप सोचिए बढ़ोतरी नहीं हुई। आपको पहले दस रुपये आए थे तो आज भी दस रुपये आए हैं, लेकिन उसकी बीस रुपये आए थी तो उसे पंद्रह रुपये का घाटा हो गया, पंद्रह रुपये की बर्बादी हो गई, तो अब आप उसकी पाँच रुपये आय बची हुई है, तो उससे आगे तो आप हो गए लेकिन आप में कोई बढ़ोतरी नहीं हुई है। तो इस तरह का उदाहरण दिया जा रहा है। चलिए और बताइए, किसी टॉपिक पर बात करनी हो तो हम लोग कर लेंगे। आप लोग पढ़ते रहिए, एंजॉय करते रहिए।